हाँ, तो बेटा इस क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है कि एक block A जो है वो एक रफ स्फेरिकल सरफेस के ऊपर फिसल रहा है ना। वो ए से बी जाता है, उसका मास एम है और बी पे पहुँचने में उसकी वेलोसिटी कितनी है, under root one point four G R. उसने पूछा find the work done in, find the total work done in slipping the block from B to C, यानी अगर वो बी टू सी जाए तब उसका वर्क, टोटल वर्क डन कितना होगा ना। तो अब ज़रा मुझे बताओ, जब ये यहाँ से यहाँ आएगा ना, तो यहाँ पे अगर हम वर्क एनर्जी थ्योरम लगाए बेटा, है ना, for A to B, A to B के लिए अगर हम वर्क एनर्जी थ्योरम लगाए तो हम क्या लिखेंगे, टोटल वर्क डन इक्वल्स टू क्या लिखें, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, है ना। अब टोटल वर्क डन, तो वर्क डन यहाँ पे कौन कर रहा है बेटा, एक तो ग्रेविटेशनल फोर्स कर रही है, दूसरी फ्रिक्शनल फोर्स कर रही है। अब ग्रेविटेशन का वर्क डन पॉजिटिव होगा, क्यों पॉजिटिव होगा, क्योंकि एम जी भी नीचे और डिस्टेंस ट्रेवल भी नीचे, और उसने कितनी डिस्टेंस बेटा ट्रेवल की है, उसने ट्रेवल तो बेटा आर की है ना। तो एम जी का वर्क डन क्या लिखूँ, M G R plus friction force का वर्क डन वो बेटा पता नहीं है, equal to change in kinetic energy. तो बी पॉइंट पे फाइनल काइनेटिक एनर्जी अगर मैं लिखूं तो वो है हाफ एम वी स्क्वायर ना। तो यहाँ पे लिख देता हूँ half M V square, V square करूँगा तो one point four G R आ जाएगा, माइनस जीरो, इनिशियली तो जीरो थ्री ड्रॉप किया था। तो अगर हम इसको सॉल्व करें है ना बेटा, तो अपने पास जो फ्रिक्शन फोर्स का वर्क डन आएगा, work done by friction force, वो अपने पास आ जाएगा zero point three M G R. क्या आ जाएगा, zero point three M G R, ये आ जाएगा है ना। अब ये वर्क डन अपने को चाहिए जब हम बी टू सी जा रहे हैं। अब सोचो कि अगर हम बी टू सी जाएं बेटा ना, अगर हम कहाँ से कहाँ जाएं, बी टू सी, तो बी टू सी जाने में ना, बी टू सी अगर हम ऐसे जा रहे हैं तो बी टू सी जा रहे हैं तो एम जी के अगेंस्ट भी हमें वर्क करना पड़ेगा और फ्रिक्शन के अगेंस्ट भी हमें वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि एम जी भी चाहती है ब्लॉक नीचे रहे और फ्रिक्शन भी चाहता है ब्लॉक नीचे रहे। तो जो टोटल वर्क डन तुम्हें करना पड़ेगा है ना, टोटल वर्क डन तुम्हें करना पड़ेगा, टोटल एक्सटर्नल वर्क डन जो तुम्हें करना पड़ेगा वो अपने पास क्या आएगा, वो अपने पास आएगा एम जी आर ना, आर डिस्टेंस तक हाइट तक लेके आना, plus work done against friction है ना। अब फ्रिक्शन का वर्क डन सेम ही आएगा क्योंकि ए टू बी और बी टू सी पार्ट तो सेम ही है, डिस्टेंस भी सेम है और नेचर भी सरफेस की सेम है। तो हम यहाँ पे क्या लिख दें, हम लिख देते हैं M G R plus, plus zero point three M G R, तो ये अपने पास बनेगा one point three M G R. तो टोटल वर्क डन अपने को कितना करना पड़ेगा, one point three M G R.